अलो दोश्तों वेलकम टू यूनिक ऑलनाइन गुरू चैनल जैसा कि पिछली क्लास में हमने पढ़ा था सेल विद जीएश्टी और सेम इस्टेट में आज हम लोग पढ़ेंगे सेल विद जीएश्टी अधर इस्टेट में मतलब दो अलग-अलग इस्टेट में अगर हो रहा है सेल मान या आप यूपी के हैं आप वेश्ट बंगॉल में या महराश्ट में सेल कर रहा है तब आप उसमें सेल करेंगे और उसमें आई जीएश्टी कैसे लगेगा सेम इस्टेट में परचेज हो चाहे सेल हो सी जीएश्टी एश्टी लगता है और अधर इस्टेट में परचेज तो चाहते हैं लो आई जी एसटी रखता है ठीक है उसके लिए हमनों क्या करेंगे एकाउंटिंग वाउचर में जाएंगे और सेल्स में जाएंगे सेल्स के लिए एफ एट यहां पर रिफ्रेंस नंबर देंगे और पार्टी पार्टी यहां यहां पूरा पड़ा है नीचे आप देख सकते हैं यह लेजर बनाते समय जब आप लोग लिम्टेट का लेजर बनाएंगे तभी यह डिटेल डाल देंगे स्टेट और उसका जिएश्टी नंबर अब आइटम बना ले लेते हैं टेली विजन दो सौपीज और हमने बेज दिया इसको पैंतिस देख है तर उसके बाद हमने ले लिया एसी एसी है पूरा सौपीज और चालिस और उसके बाद हमने ले लिया लैपटॉप लैपटॉप धाई सौपीज तीस अब यहां के बाद दो इंटर और इस पेर आई जीएश्टी का लेजर हमने बना रखका था और आई जीएश्टी कड़ किया है आप लोग अगर लेजर पहले बना लेंगे तो यहां पे आफान कंगल स्वार्ट करके इंटर इंटर और इंटर यहां पर क्या लिख देंगे बि लिग गुट्स फोल्ड ल्ट है कि तो भी क्यू और लिंटर पी क्यू और लिम्टेट एक श्कू इसका पिंटर इंटर सेव होगया अब हम लोग क्या कर लेंगे हमें मनी रिसीव करनी है सिक PQR से तो F6 प्रेस करेंगे कि अप्सिक्स आजाएंगे कैस और कितना पैसा हमें PQR से लेंगे तो उसका टोटल बैलेंस आजाएंगे कितना बैलेंस हमें कि दो करोण 29,80,000 ठीक है कि पूरा लेके बैलेंस निल अभी हां कर लिल देंगे बींग कि पेमेंट Received by PQR Limited ठीक है दोस्तों तो हम लोग ने अभी क्या देख लिए Other State में Sale करेंगे तो उसका Transaction कैसे होगा बस आप लोग को यह ध्यान रखना है कि Same State में CDST, SGST चाहे Purchase हो चाहे Sale हो Other State में IDST चाहे Purchase हो चाहे Sale हो ठीक है दोस्तों आज के लिए इतना ही Thank You Very Much वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें